नमस्कार, मैं हूँ Home Cook Ruma और मैं करती हूँ आपका स्वागत Dear food में। आज हम बनाने वाले हैं रम मफिन्स या रम कप केक, जो कि होने वाला है बिल्कुल वेज और बहुत ही टेस्टी। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। Now join me, will bake together.
सबसे पहले मैं एक कप ले रही हूँ चीनी। ये एक बहुत ही अच्छा सा कलर ऐड करने वाला है हमारे कप केक या मफिन्स का। तो हमने सबसे पहले एक पैन को गर्म करना है। पैन गर्म हो जाए तो हम उसमें थोड़ा सा बटर डालेंगे, लो फ्लेम पर रखेंगे और शुगर को डालेंगे। बिना पानी के हमने इसे शुगर को लो फ्लेम पर कुक करना है एक बहुत अच्छा सा कलर आने तक। जब कलर आ जाए तो एक नींबू लेंगे और लेमन जेस्ट निकालेंगे, मतलब नींबू का जो सिर्फ पीला हिस्सा है मैंने उसे ही ग्रेट किया है। तो ऐसा करना है और देखिए इसका कलर काफ़ी अच्छा हो गया। गैस को बंद कर दीजिए और थोड़ी देर इसे ठंडा होने दीजिए। तो ये अभी मीडियम ठंडा हो चुका है। मैं इसमें और बटर ऐड कर रही हूँ ताकि ये पैन से बिल्कुल भी ना चिपके। और इसके बाद हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। तो हम चेक करेंगे, लगभग एक कप के लगभग पानी मैंने इसमें मिलाया है। और अभी इसे फिर से गैस पर चढ़ाएंगे और मेल्ट होने तक इसे लो फ्लेम पर पका लेंगे। अभी गैस को बंद करेंगे और उसे अच्छी तरह से ठंडा होने के लिए रख देंगे। दूसरी तरफ मैं वहाँ पे सेम मेजरिंग कप से एक कप दही ली हूँ और ये शुगर सिरप जब अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तो इसमें मिला लीजिए और एक हैंड विस्कर की हेल्प से या इलेक्ट्रिक बीटर की हेल्प से इसे मिला लीजिए। और इसमें लम्स नहीं होने चाहिए और ना ही एयर बबल, तो वो उस चीज़ का ध्यान रखिए। अब एक चम्मच मैं इसमें वनीला एसेंस डाल रही हूँ। बाकी के वेट इंग्रेडिएंट हम बाद में मिलाएंगे जब हम बैटर की कंसिस्टेंसी चेक कर रहे होंगे। अभी ड्राई इंग्रेडिएंट के लिए मैं एक छन्नी से इसे छान लूँगी। तो दो कप मैदा ले रही हूँ मैं। इसके बाद मैं एक छोटा टीस्पून मैं यहाँ पे बेकिंग सोडा और चार टीस्पून सेम स्पून का इस्तेमाल करते हुए बेकिंग पाउडर, आधा टीस्पून मैंने लिया है जिंजर पाउडर और दो तीन चुटकी मैंने लिया है दालचीनी का पाउडर। अब दोनों वेट और ड्राई इंग्रेडिएंट को मिलाने से पहले हमें अपना ट्रे या फिर मोल्ड को रेडी कर लेना है। तो इस तरह से उसमें हमने ऑयल लगाना है और उसके बाद उसमें मैदा से हमने इसमें डस्टिंग करना है। तो आप बड़ा ट्रे या फिर या फिर छोटे छोटे मोल्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमने ड्राई इंग्रेडिएंट और वेट इंग्रेडिएंट को आपस में मिला लेना है और हमने इस अभी कट एंड फोल्ड टेक्निक से इसे मिक्स करना है। अभी आप देखेंगे कि यह अभी काफ़ी थिक है तो इस स्टेज पे कंसिस्टेंसी चेक करते हुए मैं आधा कप ऑयल और सेम मेजरिंग कप से लगभग एक कप मैंने कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल किया है। ये है रेजिन्स जिसको मैंने 48 घंटे पहले रम के अंदर सोक करके रखा था। अब ये 48 घंटे में काफ़ी अच्छी तरह से सोक हो चुका है। अब हमने इसमें डालना है और एक चम्मच मैं इसमें रम डाल रही हूँ, लेकिन आप ज़्यादा रेजिन्स और ज़्यादा रम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है, हमें ऐसा ही चाहिए, ना ही ज़्यादा रनिंग हो और ना ही बहुत ज़्यादा थिक। अब हमने एक स्पून की हेल्प से हमने सारे मोल्ड्स के अंदर इसे डालना है और हमने बहुत ऊपर तक इसे नहीं भरना है। इसके बाद हमने इसे हल्का सा सेट करना है और ये है थोड़े से काजू, पिस्ता और बादाम जिसे हमने इसके ऊपर लगा देना है। और अब हम इसे 180 डिग्री प्री हीटेड ओवन में 30 से 35 मिनट के लिए रखेंगे और ये कुछ इस तरह से बन के तैयार हो जाएगा। हमें और एक्स्ट्रा बैटर का मैंने अलग से भी बना लिया है और इसे हमने पहले ठंडा हो जाने देना है, उसके बाद निकालना है। हम देख सकते हैं कि एक बहुत अच्छी तरह से बन कर तैयार हो गया है। ये है रम, जिससे हम एक ब्रश की हेल्प से इसे केक के ऊपर, मफ़िन के ऊपर ब्रश कर लेंगे और ये अच्छी तरह से रम को और ज़्यादा अंदर ऑब्जर्व कर लेगा और सॉफ्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा स्पंजी बना है और काफ़ी अच्छा सा कलर आया है बिना ही चॉकलेट पाउडर के या कोको पाउडर के। तो ये बहुत ही टेस्टी भी है और बहुत ज़्यादा यमी है। आप इसे एंजॉय करिए। सर्व करने में भी बहुत इजी है। तो घर पर बनाइए और सबके साथ खाइए, बताइए आपको कैसा लगा। वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe करिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Till then keep eating and take care.